हेलो दोस्तों, welcome to study universe, Madhya Pradesh के number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, 1000 क्वेश्चन की सीरीज का यह पार्ट सिक्स है, जो जिसमें हम बात करेंगे बहुत से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में, जो P I P Y P होंगे, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन होंगे, करंट अफेयर के क्वेश्चन होंगे। इसके अलावा जितने भी डिस्ट्रिक्ट से रिलेटेड और क्वेश्चन से रिलेटेड फैक्ट होंगे उनके बारे में भी चर्चा करेंगे। दोस्तों, ये वीडियो आपकी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। मध्य प्रदेश के जितने भी एग्जाम होंगे उनके लिए ये वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है। वीडियो को हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में बनाया गया है। दोस्तों, इसके अलावा आपके M P P S C, M P S I और एमपी पुलिस के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये वीडियो देखना ना भूलें। अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो इसे लाइक कीजिए, अपने परिवार दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों, बिना समय गवाए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पर। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, स्थापत्य नगरी किस शहर को कहा जाता है? तो खजुराहो को स्थापत्य नगरी के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, खजुराहो विश्व प्रसिद्ध है, जो मध्य प्रदेश में स्थित है। सबसे पहले इसे विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया था मध्य प्रदेश की ओर से। दोस्तों, खजुराहो में विश्व प्रसिद्ध कंदरिया देव मंदिर है। तो ये तीन चीजें आपको खजुराहो के बारे में याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुजरात के सरदार सरोवर बांध में मध्य प्रदेश की कितने प्रतिशत साझेदारी है? तो गुजरात के सरदार सरोवर बांध में मध्य प्रदेश की कुल संतावन यानी 57 प्रतिशत परसेंट साझेदारी है, यानी जो इस बांध का पानी होगा उसमें मध्य प्रदेश का हिस्सा संतावन प्रतिशत रहेगा। इसके अलावा बचा हुआ पानी गुजरात को दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र में बंगाल की खाड़ी और अरब सागर दोनों मानसूनों से वर्षा होती है? तो इसका सही ऑप्शन है विंध्य पर्वत क्षेत्र। जो विंध्य पर्वत क्षेत्र है मध्य प्रदेश का, उसमें बंगाल की खाड़ी और अरब सागर दोनों मानसूनों की वर्षा होती है। ये भी एक मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्वालियर के किले का निर्माण किस शासक ने करवाया था? तो इसका सही ऑप्शन है राजा सूरज सेन के द्वारा ग्वालियर के किले का निर्माण कराया गया था। दोस्तों, ग्वालियर के किले को जिब्राल्टर ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है, यानी किलों का रत्न। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खपड़ी पानी पहाड़ से कौन सा अयस्क निकाला जाता है? तो बॉक्साइट अयस्क खपड़ी पानी पहाड़ से निकाला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? तो गौड़ जनजाति मध्य प्रदेश में जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ी जनजाति है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश राज्य में ग्राम पंचायतों की संख्या कितनी है? तो कुल तेईस हजार बारह ग्राम पंचायतें हैं मध्य प्रदेश राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश राज्य में इंदौर शहर किस नदी के किनारे पर बसा हुआ है? तो खान नदी के किनारे पर इंदौर शहर बसा हुआ है। ये दोस्तों नॉर्मल से क्वेश्चन है, लेकिन मोस्ट आईएमपी है, क्योंकि इसमें आप कंफ्यूज कर लेते होंगे कि शिप्रा या खान, लेकिन इंदौर खान नदी के किनारे बसा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटिश काल में मध्य प्रदेश को किस नाम से जाना जाता था? तो सेंट्रल इंडिया के नाम से ब्रिटिश काल में मध्य प्रदेश को जाना जाता था।
नेक्स्ट क्वेश्चन, madhyapradesh में भीमबेटका के प्रसिद्ध होने का कारण क्या है? तो यहाँ की गुफाओं के शैलचित्र भीमबेटका के प्रसिद्ध होने का कारण है। दोस्तों अगर आपको पता ना हो तो बता दूं, भीमबेटका रायसेन जिले में स्थित है और इसे madhyapradesh की ओर से विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, madhyapradesh में ग्रीष्म ऋतु को क्या कहा जाता है? तो madhyapradesh में ग्रीष्म ऋतु को युनाला कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, madhyapradesh में मैकाल पर्वत श्रेणियों में किस प्रकार का अपवाह प्रतिरूप पाया जाता है? तो अत्यारोपित, अध्यारोपित जो प्रवाह है वह मैकाल पर्वत श्रेणियों में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी परियोजना madhyapradesh तथा गुजरात की संयुक्त परियोजना है? तो नर्मदा घाटी परियोजना madhyapradesh और गुजरात की संयुक्त परियोजना है, जिसका सरदार सरोवर बांध भी कंप्लीट हो चुका है। इसके अलावा तीन और बांध बनने, बनने हैं जिनका काम चालू है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, madhyapradesh में निवास करने वाली किस जनजाति में घोटोल और बाड़ा परंपराएं पाई जाती हैं? तो इसका सही ऑप्शन है गोंड जनजाति में। गोंड जनजाति में घोटोल और बाड़ा परंपराएं अपनाई जाई हैं। दोस्तों आपको बता दें, हाल ही में जो मैंने बताया था क्वेश्चन, madhyapradesh की सबसे बड़ी जनजाति गोंड ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस नदी में धुआंधार, कपिलधारा, दुग्धधारा, सहस्त्रधारा की प्रपात हैं? तो इसका सही ऑप्शन है नर्मदा नदी पर। नर्मदा नदी पर ये सभी प्रपात स्थित हैं। अब बात आई है नर्मदा नदी की, तो आपको इसके बारे में बता दें दोस्तों, इसे रेवा के नाम से भी जाना जाता था। इसके जो इस नदी के किनारे बसे कौन-कौन से शहर हैं उनके बारे में बता दें तो अमरकंटक, डिंडोरी, मंडला, जबलपुर, होशंगाबाद, महेश्वर, बड़वानी, झाबुआ, ओमकारेश्वर, खंडवा, बड़ोदरा, राजपीपला, धर्मपुरी और भरूच, ये इंपोर्टेंट शहर हैं जो नर्मदा नदी के किनारे बसे हुए हैं। दोस्तों अगर बात करें इसके उद्गम स्थल की, तो अनूपपुर जिला जो madhyapradesh में स्थित है, यह नर्मदा नदी का उद्गम स्थल है। दोस्तों यह कुल तीन राज्यों में बहती है, तो madhyapradesh, महाराष्ट्र और गुजरात, इन तीन राज्यों में बहती है। इसके अलावा अगर बात करें इसकी सहायक नदियों की, तो बरनार, बंजर, शेर, शक्कर, दूधी, तेवा, हिरन, चिंदौली, वरना, कानर, मान, ऊंटी और हथनी, ये सभी नर्मदा नदी की सहायक नदियां हैं। तो दोस्तों मैंने आपको कम से कम 10 फैक्ट नर्मदा नदी के बारे में बताए हैं, तो इनको याद रखना है। एक और इंपोर्टेंट फैक्ट आपको बता दें तो ये अरब सागर में गिरने वाली भारत की सबसे बड़ी नदी है। तो इतने आपको इंपोर्टेंट फैक्ट याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, madhyapradesh में पैदा होने वाली फसलों का सही क्रम बताओ। तो दोस्तों इसका सही जो क्रम है वह सोयाबीन, गेहूं, चना और चावल है। यानी madhyapradesh में सबसे ज्यादा जो फसल पैदा की जाती है वह सोयाबीन है, उसके बाद गेहूं, उसके बाद चना की फसल सबसे ज्यादा पैदा होती है और फिर चावल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, madhyapradesh में ऋतु संबंधी आंकड़े बताने वाली एकमात्र वेधशाला कहाँ स्थित है? तो यह इंदौर में स्थित है। बात आई है इंदौर की, तो कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट आपको इसके बारे में बता दें। तो इंदौर को आर्थिक राजधानी मिनी मुंबई के नाम से भी जाना जाता है।
सर्वाधिक जनसंख्या और वृद्धि वाला जिला है इंदौर। दोस्त, देश का एकमात्र शहर है जहां आईआईएम और आईआईटी स्थापित किए गए हैं। राष्ट्रीय सोयाबीन अनुसंधान केंद्र भी इंदौर में ही बनाया गया है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की जन्मस्थली महू इंदौर में ही स्थित है। प्रसिद्ध जैन तीर्थ स्थल गोमटगिरी भी यहीं पर स्थित है। इंदौर में सबसे पहले पुलिस कमिश्नर प्रणाली प्रणाली लागू की गई थी। इसके अलावा मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग और वित्त आयोग का भी मुख्यालय इंदौर में ही स्थित है। तो दोस्तों, ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट थे इंदौर के बारे में, आपको याद रखने हैं। इनमें से ही आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनकर सामने आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुंग वंश के राजा अग्निमित्र का शासन किस क्षेत्र में था? तो इसका सही ऑप्शन है विदिशा। दोस्तों, विदिशा में शुंग वंश के राजा अग्निमित्र का शासन था। बात आई है विदिशा की, तो आपको विदिशा डिस्ट्रिक्ट यानी जिले के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट बता दें जो आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो पहला फैक्ट है, विदिशा को प्राचीन काल में भेलसा या बेसनगर के नाम से जाना जाता था। विदिशा में मध्य प्रदेश की सर्वाधिक चने की फसल का पैदावार की जाती है। बेसनगर यहाँ हेलोडोरस यानी जो यूनानी राजदूत थे उसके द्वारा गरुड़ स्तंभ अभिलेख स्थापित किया गया है। उदयगिरी की गुफाएं विदिशा में ही स्थित हैं। ग्यारसपुर प्राचीन पुरातात्विक स्थल भी विदिशा में ही स्थित है। दोस्तों, उन्नीस सौ बावन में तत्कालीन राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद द्वारा विदिशा नाम दिया गया था। सम्राट अशोक सागर परियोजना भी विदिशा में ही स्थित है। जैन तीर्थकर शीतलनाथ की जन्मस्थली भी विदिशा है। तो दोस्तों, ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट थे विदिशा के बारे में जो आपको याद रखने हैं आपके एग्जाम के लिए मोस्ट आईएमपी फैक्ट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घटती जनसंख्या के अनुसार राज्य के सही जिलों का क्रम क्या है? तो हरदा, उमरिया, श्योपुर, डिंडोरी और अलीराजपुर, यह घटती जनसंख्या के अनुसार राज्य में सही क्रम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में होलकरों का महल कहाँ पर स्थित है? तो इंदौर में होलकरों का महल स्थित है। दोस्तों, मैंने आपको हाल ही में इंदौर के इंपॉर्टेंट फैक्ट बताए हैं, वीडियो को पॉज कीजिए और उसके बाद इंपॉर्टेंट जो फैक्ट है इंदौर के वो याद कीजिए, फिर वीडियो को आगे देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस नगर का नाम प्राचीन अवंतिका है? तो इसका सही ऑप्शन है उज्जैन। उज्जैन का प्राचीन नाम अवंतिका है। बात आई है उज्जैन की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट बता दें उज्जैन के बारे में। उज्जैन को अवंतिका के अलावा उज्जैनी नाम से भी जाना जाता था। राजा विक्रमादित्य ने उज्जैन को अपनी राजधानी बनाया था। उज्जैन में सबसे पहले शून्य का उपयोग ब्रह्मगुप्त के द्वारा किया गया था। भगवान शिव के बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग, जो एकमात्र दक्षिणमुखी ज्योतिर्लिंग है, यह उज्जैन में ही स्थापित किया गया है। शिप्रा नदी के तट पर उज्जैन शहर स्थित है। दोस्तों, प्रत्येक बारह वर्ष में सिंहस्थ यानी कुंभ का मेला आयोजित या लगाया जाता है। मंगल ग्रह की उत्पत्ति से संबंधित मंगलनाथ मंदिर भी उज्जैन में ही बसाया गया है। दोस्तों, इसके अलावा उज्जैन में पृथ्वी मंगलनाथ को, जो उज्जैन में मंगलनाथ है, उसे पृथ्वी का केंद्र भी माना जाता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट थे उज्जैन के बारे में, आपको इस इतने याद रखने हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के बोए गए क्षेत्र में कितने प्रतिशत भाग पर सिंचाई होती है? तो सैंतीस दशमलव नौ प्रतिशत पर सिंचाई सिंचाई होती है मध्य प्रदेश के बोए गए क्षेत्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पचमढ़ी किस श्रेणी पर अव्यवस्थित है? तो महादेव पर्वत श्रेणी पर पचमढ़ी स्थित। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल के अनुसार कौन सा संभाग सबसे छोटा संभाग है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है नर्मदापुरम संभाग है। यहाँ पर जो होशंगाबाद संभाग है इसका नाम नर्मदापुरम संभाग किया गया है, तो ये आप यहाँ याद रखेंगे, यहाँ पर किया गया है नर्मदापुरम संभाग, इसका नाम किया गया है। बात आई है यहाँ पर नर्मदापुरम संभाग की, तो कौन कौन से जिले आते हैं इसके बारे में आपको बता दें तो होशंगाबाद, बैतूल और हरदा, ये तीन जिले नर्मदापुरम संभाग के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में कोयले की खानें किस कल्प की हैं? तो गोंडवाना कल्प की मध्य प्रदेश की कोयले की खानें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश देश में किस फसल का उत्पादन सर्वाधिक होता है? तो सोयाबीन का उत्पादन मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा होता है। दोस्तों 2020 में गेहूं खरीदने के मामले में मध्य प्रदेश नंबर वन पर आ चुका है, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया का प्रथम और विश्व का तीसरा लेजर अनुसंधान केंद्र मध्य प्रदेश के किस शहर में है? तो यह है इंदौर। इंदौर में मध्य प्रदेश का प्रथम और विश्व का तीसरा लेजर अनुसंधान केंद्र बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश की पांचवी बड़ी नदी कौन सी है? तो बेतवा मध्य प्रदेश की पांचवी सबसे बड़ी नदी है। दोस्तों अब बात आई है बेतवा नदी की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट इसके बारे में बता दें। सबसे पहले बात करते हैं इसके उद्गम स्थल की, तो मध्य प्रदेश के रायसेन के कुमरा गांव से बेतवा नदी का उद्गम स्थल है। यह इसकी जो पूरी लंबाई है वह 590 किलोमीटर है। हमीरपुर के पास यमुना में जाकर यह मिल जाती है। दोस्तों आपको बता दें कि जो यमुना के किनारे बसे शहर कौन कौन से हैं, तो ये है विदिशा, सांची और ओरछा। ये तीन शहर हैं जो बेतवा नदी के किनारे बसे हुए हैं। इसके अलावा इसकी जो ट्रिब्यूटरीज यानी जो सहायक नदियां हैं वो कौन कौन सी हैं, तो बीना और धसान, ये दो सहायक नदियां हैं बेतवा की, और ये स्वयं जाकर फिर यमुना से हमीरपुर के पास उत्तर प्रदेश में मिल जाती है। तो ये कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट हुए बेतवा के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में Lakshmibai college of physical education कहाँ पर है? तो इसका सही ऑप्शन है ग्वालियर। ग्वालियर में Rani Lakshmibai college of physical education स्थापित है। दोस्तों अब बात आई है ग्वालियर की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट इसके बारे में बता दें। मध्य प्रदेश राजस्व मुख्यालय और महालेखाकार का मुख्यालय भी ग्वालियर में ही स्थित है। तानसेन का मकबरा, सास बहू का मंदिर ग्वालियर में ही स्थित है। प्राचीन काल में ग्वालियर को गोपचाल के नाम से जाना जाता था। मोहम्मद गौस का मकबरा और रानी लक्ष्मीबाई की समाधि ग्वालियर में ही स्थित है। राजा मानसिंह तोमर संगीत और कला विश्वविद्यालय यहीं पर स्थित है। विजयराजे सिंधिया कृषि विश्वविद्यालय 2008 में ग्वालियर में ही स्थापित किया गया था। सोनचिड़िया संरक्षण के लिए घाटीगांव अभ्यारण्य भी ग्वालियर में ही स्थित है। इसके अलावा दोस्तों ग्वालियर के किले का निर्माण राजा सूरजसेन ने किया था, जिसे जिब्राल्टर ऑफ फोर्ट या किलों का रत्न भी कहा जाता है। यानी ग्वालियर के किले को किलों का रत्न की कहा जाता है, जो मैंने इस वीडियो में पहले क्वेश्चन ले लिया है।
का राजकीय नृत्य कौन सा है? तो राई मध्य प्रदेश का राजकीय नृत्य है। अफीम उत्पादन हेतु प्रसिद्ध जिला कौन सा है? तो रतलाम अफीम उत्पादन के लिए प्रसिद्ध जिला है। दोस्तों बात आई है रतलाम जिले की, तो आपको इसकी इंपॉर्टेंट फैक्ट बता दें तो रतलाम की स्थापना कैप्टन वॉर्थविक ने अठारह सौ उनतीस में की थी, यानी कैप्टन वॉर्थविक के द्वारा अठारह सौ उनतीस में रतलाम जिले की स्थापना की गई थी। हुसैन टेकरी लाइलाज बीमारी के लिए प्रसिद्ध है। रतलामी सेब मशहूर होने के कारण यहाँ पर पाया जाता है। रतलाम को सेब की नगरी भी कहा जाता है। राष्ट्रीय अंगूर अनुसंधान केंद्र भी रतलाम में ही स्थित है। तो ये कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट आपको रतलाम के बारे में याद रखने। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के किस प्रसिद्ध विश्वविद्यालय को यूनेस्को द्वारा मेगा यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया है? तो राजा भोज मुक्त विश्वविद्यालय को यूनेस्को के द्वारा मेगा यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा कहाँ पर होती है? तो पचमढ़ी में मध्य प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा। Next question, Hindustan Socialist Republican Association की स्थापना कब हुई थी? तो यह स्थापना 1927 में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में देश की कुल जनसंख्या का कितने प्रतिशत है? तो मध्य प्रदेश में 0.06 प्रतिशत देश की कुल जनसंख्या के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश की कौन सी नदी अवनालिका अपरदन द्वारा बीहड़ का निर्माण करती है? तो ये है चंबल नदी। मध्य प्रदेश की चंबल नदी अवनालिका अपरदन के द्वारा बीहड़ का निर्माण करती है और यह बीहड़ का निर्माण चंबल संभाग में करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झाबुआ में महंगाई विरोधी आंदोलन कब चलाया गया था? तो झाबुआ में 1935 में महंगाई विरोधी आंदोलन चलाया गया था। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो जिसमें हमने बात की पार्ट सिक्स के बारे में, एक हज़ार क्वेश्चन की पार्ट सिक्स के बारे में। दोस्तों ये वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों वन लाइनर क्वेश्चन लेने का मोटिव यही है कि आपको एक्यूरेट आंसर याद हो जाता है। इसके अलावा जो भी फैक्ट होते हैं वो भी आपको याद हो जाते हैं, क्योंकि ऑप्शन में दोस्तों टिक करना और जो भी होता है वो बहुत लेंदी कॉम्प्लिकेटेड होता है, इसलिए मैंने वन लाइनर क्वेश्चन लिए हैं। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। इसके अलावा अगर आप इसकी पीडीएफ चाहते हैं और आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक दिए गए हैं, वहां से आप हमसे जुड़ सकते हैं। इसके अलावा अगर दोस्तों आपको कोई भी क्वेरी होती है तो वहां से आप हमें कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। तो इस आज का वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, हैव अ नाइस डे।